Hello everyone, so इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा आप किस तरह से फ़ोन नंबर को यूज़ करते हुए firebase के साथ लॉगिन कर सकते हैं। सो सो फार हमने कवर किया कि हम किस तरह से ईमेल के साथ साइन अप कर सकते हैं एंड then sign up करने के बाद उस यूज़र को लॉगिन करवा सकते हैं। लॉगिन करवाने के बाद हम ये चेक कर सकते हैं कि वो लॉगिन वो यूज़र ऑलरेडी लॉगिन है या नहीं। अगर लॉगिन है तो फिर हम उसको डिफरेंट स्क्रीन पे डायरेक्ट करवा रहे थे एंड अगर लॉग लॉगिन नहीं है तो फिर हम उसको कह रहे थे कि आप लॉगिन करें। सो, अब इस वीडियो ट्यूटोरियल में आपको सिखाऊंगा आप किस तरह से अपने फ़ोन नंबर के साथ लॉगिन कर सकते हैं यूजिंग firebase. ये एक आजकल एक वाइडली यूज़ कॉन्सेप्ट है because nowadays nobody use a sign up process, वो डायरेक्टली फ़ोन नंबर के साथ लॉगिन सिस्टम को प्रीफर करते हैं because this is one time verification system और वो ज़्यादा उसका जो इसका जो यूज़ एक्सपीरियंस है वो ज़्यादा अच्छा है। सो, हम स्टार्ट करते हैं firebase के साथ हम करेंगे and it and it's pretty much simple. Already अगर आप देखें तो हमने लॉगिन करना सीख लिया है, you don't have an account sign up and अब इसके नीचे हम एक बटन क्रिएट करेंगे। सो, इस बटन में हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऑप्शन देंगे कि यूज़र को अगर वो साइन अप करना चाहता है अपने फ़ोन नंबर के साथ, सो, आपने क्या करना है, इस साइन अप बटन के नीचे आ जाना है। ओके, यहाँ तक ऑलरेडी हम कोड कर चुके हैं। सो, हम यहाँ पर सिंपल एक कंटेनर विजिट यूज़ करेंगे which is which is expecting a child और इसको हम सेंटर विजिट प्रोवाइड करेंगे। सेंटर विजिट को अगेन एक टेक्स्ट विजिट प्रोवाइड करेंगे एंड टेक्स्ट विजिट में हम इसको sorry text widget, okay so text and then आप इसको T E X text and then आप इसको यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप इसको यहाँ पर टेक्स्ट प्रोवाइड कर सकते हैं। Come on this widget, okay and then आप इसको यहाँ पर हम टाइटल प्रोवाइड कर दें। So for example log in with phone number, log in with phone number. ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, बट इसमें आपने एक चीज़ नोटिस करनी है, जब हम हम यूज़र से जब हमें firebase वेरिफिकेशन आईडी प्रोवाइड करता है तो उसको हमने किस तरह से हैंडल करना है, ये एक मेन कॉन्सेप्ट है। एंड फॉर आईओएस एक की एक्स्ट्रा ऐड करनी पड़ती है एंड आपको लिए एंड्रॉयड के लिए आपको S H S keys add करनी पड़ती हैं ताकि आपकी जो मोबाइल आपकी जो ए पी केस हैं उनके जो फिंगरप्रिंट्स हैं वो firebase के साथ वेरीफाई किए जाएं और उस वेरिफिकेशन के बेसिस पर फिर यहाँ पर जो आपकी एप्लीकेशन है ये आपके एस एम एस को ऑटो डिटेक्ट करती है। फॉर एग्जांपल आपने फ़ोन नंबर प्रोवाइड किया एंड then उस फ़ोन नंबर पे आपको एक टोकन यानी कि आपके पास एक एस एम एस कोड आएगा, आप उसको अगर ऑटो डिटेक्ट करवाना चाहते हैं तो उस पर्पज़ के लिए फिर आपको एस एच ए कीज़ चाहिए होती हैं। वो किस तरह से जनरेट कर, करते हैं, ये एक ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो कि आपने आगे जाके हमेशा फॉलो करना है, ठीक है। सो हम इसको हाइट दे देते हैं for example fifty pixel as usual and आप देखें आपके पास ये आ गया log in with phone and आप इसको अगर डेकोरेशन प्रोवाइड करना चाहते हैं तो वो भी प्रोवाइड कर सकते हैं। कलर आप इसको दे दें, सो कलर्स मैं इसको नहीं प्रोवाइड करूँगा एंड मैं इसको दे दूँगा border radius, border radius dot circular and मैं इसको फिफ्टी पिक्सल दे देता हूँ। और फिफ्टी पिक्सल देने के बाद आप देखें आपके पास कुछ भी नज़र नहीं आ रहा तो आप इसको क्या कहें बॉर्डर, मैं इसको बॉर्डर दे देता हूँ border dot all and colour यहाँ पर मैं इसको प्रोवाइड कर देता हूँ colours dot Y sorry black. Okay now it looks good, much better than Much better than previous one. अब इसके ऊपर मैं क्लिक लिसनर इंप्लीमेंट करता हूँ और मैं क्या करूँगा, जब मैं इस बटन के ऊपर टैप करूँ तो मैं नेक्स्ट स्क्रीन पर जाके यूज़र से उसका फ़ोन नंबर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप फ़ोन नंबर इंटर करें with your country code, and then हम उसको firebase के ऊपर भेजेंगे एंड then firebase हमें एक वेरिफिकेशन सेंड करेगा, ठीक है। सो उसके लिए आप यहाँ और प्रोसेस में आ जाएँ और और प्रोसेस में यहाँ पर आप एक और स्क्रीन क्रिएट करें। So log in, log in with phone number, okay. So for example log in with phone number and then आप यहाँ पर इंपोर्ट कर लें मटीरियल लाइब्रेरी को। किस पर्पज़ के लिए यूज़ होती है बहुत दफ़ा एक्सप्लेन कर चुका हूँ, बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। एंड then आप यहाँ पर एक स्टेटफुल विजिट क्रिएट करें, log in with a phone number, okay. अब ये आपके पास आ गया और यहाँ पर आपने कंटेनर की जगह एज यूजुअल स्कैफोल्ड विजिट्स क्यों स्टार्ट करते हैं, because scaffold विजिट आपको आ, एक वाइड रेंज ऑफ जो उसकी प्रॉपर्टीज़ हैं वो आपको इसमें अवेलेबल हो जाती हैं। बॉडी में आप यहाँ पर कॉलम लिख दें and then column has childrens, and यहाँ पर स्कैफोल्ड में आपके पास ऐप बार और ऐप बार में आपने यहाँ पर इसको टाइटल प्रोवाइड कर देना है, टाइटल, ठीक है। सो यहाँ पर हम इसको कह देना फॉर एग्जांपल लॉगिन, ये हमारे पास हो गया। नेक्स्ट हमने क्या करना है, इसी को कॉपी करना है और यहाँ पर एक और स्क्रीन क्रिएट करेंगे वेरीफाई कोड, ओके। तो जब हमारे पास यूज़र कोड, जब कोड आएगा फ़ोन नंबर पर उसको हमने वेरीफाई करना है। So verify code and then आप यहाँ पर इंपोर्ट कर लें मटीरियल ऐप और यहाँ पर आप इसको जो कोड मैंने कॉपी किया था वो मैंने पेस्ट कर दिया और यहाँ पर देखें ये log in with phone number है, इसके ऊपर आप राइट क्लिक करें, ठीक है। तो यहाँ से इसको रिफैक्टर कर दें और इसका नेम चेंज कर दें। So verify, verify okay code screen, okay. And यहाँ पर इसका जो टाइटल है आप इसको कर दें वेरीफाई, ओके, वेरीफाई, ये हो गया। अब आपने लॉगिन स्क्रीन पे आना है और जो हमने बटन क्रिएट किया था login with phone number this one, तो यहाँ पर देखें इसको मैंने रैप किया था इक्वल विजिट के साथ। सो अब हम यहाँ क्या करेंगे, navigator dot, navigator dot push, और अब हम किस स्क्रीन पे जाएंगे जहाँ पर हमें जाना चाहिए था, तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे मटीरियल पेज राउट, बिल्डर को हम प्रोवाइड करेंगे कॉन्टेक्स्ट, एंड कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइड करने के बाद एरो फंक्शन, एंड यहाँ पर हम इसको कहाँ पे भेजेंगे, log in with phone number screen, okay. And then आप इसको इंपोर्ट कर लें, यहाँ से इंपोर्ट होगी, सेव करें एंड देन आप नेक्स्ट स्क्रीन पे जाएं, ठीक है। जब क्लिक करेंगे तो आप नेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर आ गए, log in with phone number. अब यहाँ पर हमने क्या करना है, हम यूज़ करेंगे साइज बॉक्स और यहाँ पर इसको हम हाइट दे देंगे for example 50 pixel, okay. And then यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा text form field, okay, text, text form field, okay. ये देखें टेक्स्ट फॉर्म फील्ड, तो यहाँ पर आपके पास टेक्स्ट फॉर्म फील्ड आ गई। एंड देन यहाँ पर मैं क्या करूँगा final, okay, so for example phone, phone number controller है हमारे पास, तो हमें इसको प्रोवाइड कर दूंगा phone number controller is equal to text editing controller, okay. ये क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि अब जब यूज़र फ़ोन नंबर एंटर करेगा तो हम इस कंट्रोलर के अंदर ऐड कर देंगे और इसको हम यहाँ पर साइन कर देंगे कंट्रोलर, और इसकी डेकोरेशन होती है जो कि एक्सेप्ट करता है इनपुट डेकोरेशन। सो यहाँ पर हम इसको हिंट प्रोवाइड कर देंगे, सो For example a plus, okay, 1 2 3 4, okay, and 2 3 6 and 1 2 3 whatever ना, ठीक है। तो आप देखें आपके पास टाइट यहाँ पर आ चुका है, यहाँ पर ये आपसे डिमांड कर रहा है कि फ़ोन नंबर इंटर करें। अगेन हम क्या करेंगे, कॉलम को पैडिंग दे देंगे। So for example padding symmetric, symmetric, okay, so यहाँ पर हम सिमेट्रिक पैडिंग दे देते हैं एंड यहाँ से हम इसको वर्टिकल पैडिंग दे देता हूँ फॉर एग्जांपल 20 पिक्सल। ओके, अगेन इस साइज बॉक्स को कॉपी करूँगा इसको और टेक्स्ट फॉर्म फील्ड के नीचे यहाँ पर ऐड करवा दूंगा और इसको मैं दे दूंगा 30 पिक्सल। 30 पिक्सल हो गया तो सिमेट्रिक अच्छा वर्टिकल दे दिया मैंने, इसको हम हॉरिजेंटल कर देंगे एंड अब आप देखें आपके पास कुछ मेक सेंस, ठीक है। नेक्स्ट थिंग आपने क्या करना है, यहाँ पर, अ, सिंपल वही राउंड बटन जो विजिट हमने क्रिएट किया था, सो अब हम उसको यहाँ पर कॉल कर लेंगे। राउंड बटन कॉल कर लिया, टाइटल हम इसको प्रोवाइड कर देंगे log in and then on tap function के ऊपर हम अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ से firebase को रिक्वेस्ट भेजेंगे कि आप हमें वेरिफिकेशन कोड भेजें। तो ये 30 बहुत ज़्यादा कम है, सो I believe इसको हम कर देते हैं 80 pixel. Okay, so now it looks a bit, um, इसको भी हम कर देते हैं 80 pixel, so it looks good. Next thing अब हमने क्या करना है, अब हमने यूज़र को लॉगिन करवाना है, ठीक है। सो उसके लिए एज यूजुअल अगर आपने लॉगिन वाला प्रोसेस देखा तो मैं एक बूल वेरिएबल क्रिएट करूंगा ताकि मैं चेक करूं जब मैं firebase के ऊपर रिक्वेस्ट भेज रहा हूं तो मैं यूज़र को फ्रंट एंड पे कुछ लोडिंग शो करवा सकूं, ठीक है। सो उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर loading is equal to false पहला वेरिएबल क्रिएट कर लूँगा, क्रिएट कर लिया। Next thing as usual final auth, okay, authentication का मैं यहाँ पर रेफरेंस क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, firebase ऑथ के साथ ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ और इंस्टेंस यहाँ से हम इसका गेट कर लेंगे। Firebase ऑथ इंस्टेंस गेट करने के बाद नेक्स्ट थिंग आपने क्या करना है, ये आपके पास आ गया। अब आप लॉगिन वाली स्क्रीन में आ जाएं, ऑथ डॉट वेरीफाई, ठीक है, फ़ोन नंबर। तो ये देखें वेरिफिकेशन फ़ो-, फ़ोन नंबर के साथ आपके पास यहाँ पे डिफरेंट आप फंक्शंस आ गए हैं as you can see this, ठीक है। कोड, चेकआउट और ये सारे देखें चार फंक्शन आ गए हैं और यहाँ पर आपके पास होगा फ़ोन नंबर। अब फ़ोन नंबर आपके पास क-, कौन ऐड करेगा, इस टेक्स्ट फॉर्म फील्ड में आ जाएगा इस वाली में, तो वो आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। अब देखें कंट्री कोड यहाँ से मैं यूज़र से नहीं पिक करवा रहा, इसके लिए टेक विजिट ऑफ द वीक आप मेरा देखें, वहाँ पर मैंने कंट्री पिकर सिखाया है जहाँ पर आप इजीली किसी भी मुल्क का कंट्री कोड यूज़र से पिक करवा सकते हैं, ठीक है। Uh, this is not the purpose, the purpose is कि मैं आपको एक कॉन्सेप्ट सिखाऊँ, so I hope you can understand. Verification completed में कुछ भी नहीं है, ठीक है जी। और ये फंक्शन आप यहाँ पर इसको कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइड कर दें और ये यहाँ पर कंप्लीट हो गया। वेरिफिकेशन फील्ड में अगर आपके पास यहाँ पर एक्सेप्शन आ जाती है तो आपने क्या करना है, यूटिल्स में यूटिल्स ओके डॉट टोस्ट मैसेज में आपने इसको प्रिंट करवा देना है। So for example E dot to string, okay, exception आपने यहाँ पर, अ, प्रिंट करवा दी। अगेन टाइम आउट, अगर फॉर एग्जांपल आपके पास कोड आ चुका है और उसका टाइम आउट हो चुका है, एक मिनट में वो एक्सपायर हो जाता है, अगेन यहाँ पर एक्सेप्शन आएगी तो आपने इसको आप प्रिंट करवा देना, या हम यहाँ पे सेमी कॉलन ऐड कर दें। ओके, एंड देन आपके पास, सॉरी, यहाँ पे सेमी कॉलन ऐड कर दें। और ये कोड सेंड में अब आपके पास इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक होती है वेरिफिकेशन आईडी। जब आपके, आपको firebase कोड सेंड करेगा ना तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगी एक वेरिफिकेशन आईडी जो कि आपको firebase भेजेगा, एंड देन सेकंड आपको वो एक टोकन भेजेगा, ठीक है। तो टोकन मीन्स आपका एसएमएस कोड। Okay, so again code send में यहाँ पर हमारे पास एरर आ रहा है। So string, string can not be sign to void function integer. Okay, ये जो टोकन है ना ये इंटीजर है, ठीक है, स्ट्रिंग नहीं है, क्योंकि कोड जो होता है वो आपको पता है सिक्स डिजिट कोड होता है। एंड यहाँ पर अगेन, uh, हमारे पास, uh, okay, so this can not be null. Okay, यहाँ पर ये जो कोड सेंड है ये कैन नॉट बी नल। अब हम क्या करेंगे, अब हमने देखें यूज़र से क्या किया, उससे उसका फ़ोन नंबर ले लिया और यहाँ पर हमने उसको, अ, स-, firebase के ऊपर रिक्वेस्ट भेज दी कि भाई आपको हमने फ़ोन नंबर भेज दिया है, अब आपके पास कोड आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, अगेन यहाँ से नेविगेटर डॉट, अ, पुश करवा देना है। अगर आपके पास कोड आ चुका है तो यहाँ से आपके पास देखें वेरिफिकेशन आईडी आ गई। ये इस वेरिफिकेशन आईडी को आपने यूज़ करना है, सॉरी इस वेरिफिकेशन आईडी को आपने यूज़ करना है। ये वो आईडी होगी जिससे यूज़र को वेरीफाई किया जाएगा, और टोकन आप यूज़र से फ्रंट एंड पे लेंगे जो उसको मोबाइल पे रिसीव होगा। वो दोनों कंबाइन हम फिर सर्वर पे दोबारा से भेजेंगे कि अब इनको रजिस्टर कर लो, ठीक है, वेरीफाई कर लो, रजिस्टर कर लो। सो उसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पर कॉन्टेक्स्ट और आपने यहाँ पर यूज़ करना है material page routing. Material page routing के बाद आपने यहाँ बिल्डर, बिल्डर में एज यूजुअल कॉन्टेक्स्ट, और यहाँ पे अब आपने किस स्क्रीन पे जाना है, वेरीफाई, वेरीफाई कोड स्क्रीन। तो अब देखें यहाँ पर ये वेरिफिकेशन मैंने कहा था आपको ये वेरिफिकेशन आईडी चाहिए आपको यूज़र को वेरीफाई करने के लिए, तो ये वेरिफिकेशन आईडी आपको नेक्स्ट स्क्रीन पे यूज़ करनी पड़ेगी। जब आप firebase पे जब यूज़र कोड इंटर कर देगा उसको वेरीफाई करेंगे तो हम firebase के सर्वर पे रिक्वेस्ट भेजेंगे। तो हम क्या करेंगे फिर यहाँ से इसको हम नेक्स्ट स्क्रीन पे पास करवा देंगे वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन आईडी। ओके, ये हो गया। और अब आपने क्या करना है, इसको यहाँ पर कर देना है रिक्वायर्ड है, भाई ये मस्ट है, अगर ये नहीं होगी ना तो फिर ऑब्वियसली आप आगे नहीं जा सकते। और आप इसको यहाँ पर फाइनल कर दें ताकि ये चेंज ना हो सके। सो, अब आप वापस आ जाएं तो यहाँ पर देखें इस स्क्रीन में आपके पास एरर आ रहा है, ये एक्सपेक्ट कर रहा है आपसे वेरिफिकेशन आईडी। तो यहाँ पे आ जाएं और इसको आप प्रोवाइड कर दें यहाँ वेरिफिकेशन आईडी, और वो वेरिफिकेशन आईडी आपके पास कहाँ से आएगी, ये वाली, ये ऐड कर दी, सेव कर दिया। अब आपके पास आपकी रिक्वेस्ट का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। बट इसमें एक इशू है, आपने एंड्रॉयड और आईओएस के लिए कुछ सेटिंग्स को इनेबल करना है। तो अब आपने अगर एंड्रॉयड के लिए सेटिंग्स को इनेबल करना है तो आपने आ जाना है अपने प्रोजेक्ट में, ये वाला प्रोजेक्ट। यहाँ पर देखें यूज़र्स हैं, ये वो वाले यूज़र्स हैं जो कि हमने ईमेल के साथ रजिस्टर किए हैं। तो यहाँ पर एक साइन इन मेथड होता है। अब साइन इन मेथड हमारे पास डिफरेंट टाइप के होते हैं, ईमेल्स के साथ हो सकता है, Facebook के साथ हो सकता है, गूगल के साथ हो सकता है, फ़ोन नंबर के साथ हो सकता है। अब मैं आपको सिखाऊंगा कि आपने किस तरह से, आ, किस तरह से आपने फ़ोन नंबर के साथ आपने इनेबल करना है। तो आ, इस जो प्रोसेस मैंने किया है इसको छोड़ दें। अच्छा, अब आप फॉर एग्जांपल आप इस सेक्शन में, आप जब आप इस सेक्शन में आएंगे तो आपको कुछ इस तरह का नज़र आएगा। तो मेक श्योर आप अपने सेम प्रोजेक्ट में हो। देखें मैं डमी प्रोजेक्ट में हूँ जो कि मेरी अपनी एप्लीकेशन के साथ लिंक्ड है, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग की वीडियो में सिखाया था।
नेक्स्ट थिंग आपने यहाँ पर करना है add new provider. Add new provider में आपने यहाँ पे फ़ोन नंबर को यूज़ करना है एंड then अगर आप फ़ोन नंबर को यूज़ करें तो यहाँ पर आपने क्या करना है, इसको इनेबल कर देना है। इनेबल में देखें एप्पल एंड्रॉयड वेब, इसको आपने छोड़ देना है, आपने सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपके पास ये सारा प्रोसेस जो है यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब आपने करना क्या है, देखें ये आपके पास हो, हो चुका है। अब आपने आना है यहाँ पर प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट की आप सेटिंग के ऊपर क्लिक करें। मैंने इसको नेक्स्ट टैब में यहाँ पे ओपन किया हुआ, आप इसको भी अलग से टैब पे ओपन कर लें तो आपके पास कुछ इस तरह का व्यू आ जाएगा। अब यहाँ पर देखें तो योर ऐप्स, ये आपको बता रहा है आपकी कितनी एप्लीकेशंस आपने इस प्रोजेक्ट में ऐड कर रखी हैं। तो हमने स्टार्ट में दो ऐड की थी, एंड्रॉयड और आईओएस। अब देखें यहाँ पर आपके पास ये आ रहा है एंड्रॉयड के लिए, और एंड्रॉयड के लिए आपके पास यहाँ पर देखें S H S certificate fingerprints आपसे मांग रहा है। अब ये वो फिंगरप्रिंट्स हैं जिनके थ्रू आपकी एप्लीकेशन को वैलिडेट किया जाता है against phone number on Firebase application. तो ये इंपॉर्टेंट है। अब ये कहाँ से आएंगे, इसके लिए हमारे पास एक कमांड है जो कि मैं क्या, जो कि मैं आपको फर्स्ट कमेंट में प्रोवाइड कर दूंगा। आपने यहाँ से, मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, इतनी बड़ी है, इसको मैं यहाँ से ऑब्वियसली रिमेंबर नहीं कर सकता, मैं इसको फर्स्ट कमेंट में पिन कर दूंगा, आप वहाँ से गेट कर सकते हैं। आपने अपने प्रोजेक्ट में आना है, चाहे वी एस कोड पे हो चाहे एक्स कोड पे हो, अपने टर्मिनल में आके इसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो ये आपकी, आपकी डीबग एप्लीकेशन के अगेंस्ट आपको आपकी एस एच ए की और 256, अ, जो एस एच ए की है वो आपको प्रोवाइड कर देगा। मेक श्योर आप इसको यहाँ से कॉपी कर लें। ओके, कॉपी करने के बाद आपने यहाँ पे firebase पे वापस जाना है एंड then S H A fingerprints में आप यहाँ पर इसको ऐड फिंगरप्रिंट यहाँ पे ऐड कर दें। ये इसको ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा एस एच ए वन है या S H A two fifty six है, एंड then आप इसको सेव कर लें। अगेन आप आ जाएँ S H A two fifty six, make sure आप आगे ना निकल जाएँ, मेक श्योर आप यहाँ तक ही कॉपी करें, वरना आपके पास ये ऐड नहीं होगा। देन आप लोग वरीड होंगे कि सर आपके पास ऐड हो चुका, हमारे पास ऐड नहीं हो रहा। सो देखें ये आप, आपके पास ऐड हो चुका है। अब नेक्स्ट थिंग जो आपने करनी है, आपने क्या करना है, आपने अपने प्रोजेक्ट को, ये आईओएस यूज़र्स के लिए, ठीक है, एंड्रॉयड वालों के लिए प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। जो आईओएस यूज़र्स हैं, जो जिनके पास मैकबुक है और आईफोन पर टेस्टिंग कर रहे हैं, उनके लिए इंपॉर्टेंट है वो अपने प्रोजेक्ट को ओपन करें फाइंडर में, यहाँ से इस प्रो-, इस फोल्डर पे जाएँ, यहाँ से अपने ये एक्स वर्क स्पेस को एक्स कोड में ओपन कर लें। क्यों कर रहे हैं हम? इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने अब info dot P list file में यहाँ पर यूज़र की जो, अब ऑब्वियसली आईफोन भी तो वेरीफाई करेगा ना आ, firebase के थ्रू, ठीक है। तो उसके लिए अब यहाँ पर हमारे पास स्कीमा होता है। इस स्कीमा में फिर हम firebase की क्लाइंट आईडी ऐड करते हैं। ये एक सीक्रेट क्लाइंट आईडी होती है जो कि किसी के साथ आपने शेयर नहीं करनी। मे बी यहाँ पर आपको फ्रंट एंड में नज़र आ जाए, मैं इस प्रोजेक्ट को डाउन कर दूंगा और इस प्रोजेक्ट में आज सच कुछ है भी नहीं जिससे आप कुछ गेट कर सकते हैं, ठीक है। सो देखें यहाँ पर आपके पास ये रनर आ जाएगा। रनर में आपने जनरल पे आना है, ठीक है। जनरल में यहाँ पर साइन इन कैपेबिलिटीज़ आपको नज़र आ रही होंगी। Okay, sign in capabilities and then info. अब आप इन्फो में यहाँ पर बॉटम पे आ जाएं, ठीक है, इन्फो में तो ये आपको नज़र आ रहा है यू आर एल स्कीमा। अब यहाँ पर कोई भी यू आर एल स्कीमा आपके पास नहीं है।
अभी नहीं है। लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पर अगर स्टार्ट में याद हो तो आपको मैंने Google services dot info P list की एक हमने सर्विसेज आईडी ऐड की थी। तो यहाँ पर आपके पास है रिवर्स क्लाइंट आईडी। अब आपने क्या करना है, इसको कॉपी करना है, यहाँ से कॉपी कर लिया, वापस अपने रनर में आ जाएं, इसके ऊपर डबल क्लिक करें, इन्फो सेक्शन में आ जाएं और यहाँ पर देखें ये है यूआरएल स्कीमा। अब इस यूआरएल स्कीमा में आप यहाँ प्लस आइकन पे क्लिक करें, यहाँ पर देखें एडिटर नन, और ये इस यूआरएल स्कीमा आप यहाँ पर ऐड कर दें और इसको यहाँ पर ऐड करने के बाद छोड़ दें, इंटर करके छोड़ दें, ठीक है। ये ऐड हो चुका है, इसको क्लोज़ कर दें। ओके, क्लोज़ करने के बाद अगर आप इसको वेरीफाई करना चाहते हैं अपनी इस आईओएस फोल्डर में आ जाएं, यहाँ पर आपके पास, अ, flutter, अ, सॉरी ये रनर वाले फोल्डर में आ जाएं, यहाँ पर इन्फो डॉट पी लिस्ट में ये देखें आपके पास ये यू आर एल स्कीमा यहाँ पर ऐड हो चुका है। लेकिन अब ये डायरेक्टली ऐड नहीं होगा, फॉर दिस आपने इसको अगेन रन से यहाँ से फोल्डर को, अ, किल करना है एंड अगेन अपने आईओएस के ऊपर रन करना है। ओके, जो एंड्रॉयड यूज़र हैं उनके लिए ये प्रोसेस नहीं है, वो डायरेक्ट अब यहाँ यूज़र से फ़ोन नंबर लें, इसको हिट करवाएं तो आपके पास, आ, आपको कोड रिसीव हो जाएगा फ़ोन नंबर पे। सो नेक्स्ट स्टेप है कि अब हमने इसको वेरीफाई करना है, ठीक है। सो अब हम उसकी तरफ जाते हैं जब ये, जब ये मेरा प्रोजेक्ट रन हो जाए तो। So let's wait for it. Okay, so as you can see project run हो चुका है, मैं नेक्स्ट स्क्रीन पे आ चुका हूँ। नाउ एक चीज़ हम भूल गए, दैट इज़ जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँ तो अब मैंने यहाँ पर लोडिंग शो करवानी है। सो उसके लिए मेक श्योर आप जब इस लॉगिन के ऊपर क्लिक करें तो यहाँ पर सेट स्टेट कॉल करें और आपकी जो बूल ऊपर मैंने लोडिंग वेरिएबल क्रिएट किया था इसको मैं सेट कर देता हूँ ट्रू। ओके, सो ये ट्रू हो गया है। ओके, सो इट मीन्स कि अब लोडिंग जो है हमारे पास वो यहाँ पर शो होगी। एंड देन आप इस राउंड बटन में अगर इस लोडिंग वाले पहले पैरामीटर को ये लोडिंग बूल पैरामीटर साइन करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली विजिट को शिफ्ट कर लेगा। पहले आपको लोडिंग शो करवाएगा अगर ये ट्रू है, एल्स आपको बटन का टाइटल शो करवाएगा। अब देखें वेरिफिकेशन कंप्लीट, यहाँ पर आप इसको फॉल्स सेट करते हैं। अगेन आपके पास ऑन वेरिफिकेशन फील्ड इसको फॉल्स सेट कर दें। अगेन आपके पास यहाँ पर कोड सेंड हो चुका है, आप नेक्स्ट स्क्रीन पे मूव कर दें, कर गए, इसको फॉल्स सेट कर दें और ऑटो रिट्रीवल टाइम आउट पे भी इसको आप फॉल्स सेट कर दें। इसको अगेन सेव कर लें और यहाँ पर अब आप, आ, अब ये जो टेक्स्ट फील्ड है ना, अब यहाँ पर इसकी जो कीबोर्ड टाइप है वो हम सेट करना भूल गए थे, सो हम इसको कर देते हैं कीबोर्ड टाइप। ओके, वो जो कि एक्सपेक्ट करता है input text type, and then आप इसको यहाँ देखें फ़ोन नंबर, यहाँ पर आप इसको नंबर प्रोवाइड कर दें। सो ये नंबर आपके पास आ गए। एंड अब आप कीबोर्ड से यहाँ पर फॉर एग्जांपल आपका जो भी, उम, फ़ोन नंबर है आप यहाँ पर उसको इंटर करेंगे, मेक श्योर प्लस साइन के साथ ऐड करें, ठीक है। सो मैं अपना यहाँ पर ऐड कर देता हूँ फ़ोन नंबर, जिसको मैं बाद में ब्लर कर दूँगा, थ्री ज़ीरो।
ये मैंने इसके ऊपर क्लिक किया एंड then देखें ये कैप्चा ऑटोमेटिकली वेरीफाई होता है। ये पहले firebase के प्रोसेस में नहीं था, बट अब ये ऑटोमेटिकली इसको वेरीफाई करते हैं और जैसे ही ये प्रोसेस वेरीफाई होगा आपको कोड सेंड हो जाएगा आपके फ़ोन नंबर पे एंड then आप नेक्स्ट स्क्रीन पे मूव कर जाएंगे। अब आपके पास आ गई वेरिफिकेशन आईडी। अब आपने इस, अब प्रोसेस बड़ा सिंपल हो गया है। अगेन आपने इस login with phone number में ये जो प्रोसेस है ना, आप इसको यहाँ से कॉपी कर लें, बल्कि मैं कहता हूँ ये सारा ही यहाँ से कॉपी कर लें, ओके, ताकि हम अपने टाइम को सेव करें। अगेन सेम प्रोसेस, इसमें आज सच कुछ नहीं है। वेरीफाई में आ जाएं और वेरीफाई में यहाँ पर बॉटम पे पेस्ट कर दें। पेस्ट करने के बाद आपने इस firebase ऑथ वाली डिपेंडेंसी को इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट करने के बाद आपने यहाँ पर इस राउंड बटन वाली राउंड बटन को भी इंपोर्ट कर लेना है। और यहाँ पर देखें आपके पास था लॉगिन, इसको हम कर देते हैं वेरीफाई। यहाँ पर था फ़ोन नंबर, सो अब हम कह देते हैं six digit code, six digit code, okay. And then ये जो लॉगिन बटन के अंदर जितना भी प्रोसेस था ना, इसको हम रिमूव करवा देते हैं, ओके। अब हमने इसको रिमूव करवा दिया, rest of the process remain same. तो अब देखें आपके पास कुछ इस तरह का, um, वेरीफाई स्क्रीन के अंदर इस तरह कोड आ गया है। अब आपने क्या करना है, इसको वेरीफाई करना है, ठीक है, वेरीफाई एंड ये देखें इसका टेक्स्ट चेंज हो गया। सो नेक्स्ट थिंग इज कि अब हमारे पास, अब हमने क्या करना है, यूज़र को साइन इन करवाना है। तो अब हम क्या करेंगे, ऑथ, ऑथ डॉट, ओके, अब हम इसको वेरीफाई करेंगे, ठीक है। So let's say final, okay, auth credentials. जब आपको firebase वेरीफाई करेगा ना तो आपको एक टोकन प्रोवाइड करेगा, उस टोकन को फिर हमने firebase पे स्टोर करना है। सो हम उसको फॉर एग्जांपल कह देते हैं ऑथ क्रीडेंशियल्स या फॉर एग्जांपल क्रीडेंशियल्स या token, okay, is equal to phone auth provider, phone auth provider dot credentials. ये देख रहे हैं। अब इसको क्या चीज़ चाहिए, वेरिफिकेशन चाहिए और आपका जो एसएमएस कोड है, एसएमएस कोड हम कहाँ से ले रहे हैं, इस फ़ोन नंबर कंट्रोलर से। इस phone number controller, okay, so इसको हम असाइन कर देते हैं phone number controller dot text dot to string. Verification ID हमारे पास कहाँ से आ रही है, बैक स्क्रीन से। सो हम इसको ऊपर से गेट कर लेंगे वेरिफिकेशन आईडी, ये वाली आईडी जो हमें ऊपर से प्रोवाइड हो रही है, जो कि हमने बैक स्क्रीन से भेजी थी, ये हमारे पास आ गया। इसको आप क्या कर दें, कॉमा यहाँ पे ऐड कर दें एंड then आपने यहाँ पर try catch, try catch method use करना है कि फॉर एग्जांपल कोई एक्सेप्शन आती है किसी भी किस्म की, जब हम यूज़र को फायर, यूज़र को firebase के ऊपर फाइनली रजिस्टर कर रहे हैं, वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गई है, वेरिफिकेशन कंप्लीट यहाँ पर इस मेथड में हम वेरीफाई कर रहे हैं और जब ये वेरिफिकेशन कंप्लीट होगी तो firebase उसको आपके, अ, firebase आपको एक टोकन सेंड करेगा। अब हमने यहाँ पर उस टोकन को फिर अवेट, अवेट कीवर्ड यूज़ करेंगे। इसको आप क्या करें, यहाँ पर एसिंक्रोनस बना दें, एसिंक्रोनस। तो अब यहाँ पर आपके पास वेट एंड देन आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने auth, okay, auth await auth, come on, auth dot, um, sign in with credentials, ये वाले, ठीक है। और क्रीडेंशियल्स आपके पास यहाँ पर आ चुके हैं। अब आप इसको सेमी कॉलन यहाँ पर ऐड कर दें, दैट्स इट। ये प्रोसेस आपके पास कंप्लीट हो चुका है। जैसे ही ये कंप्लीट होगा तो अब आपने क्या करना है, यूज़र को कौन सी स्क्रीन पे मूव करना है, पोस्ट वाली, जो कि हम ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं। सो इट मीन्स हमारा यूज़र जो है वो क्रिएट हो चुका है। सो यहाँ पर मैं इसको असाइन कर दूंगा material page routing. So here we go. So material page route, यहाँ पर हम इसको कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइड कर देंगे, कॉन्टेक्स्ट, एंड देन यहाँ पर इसको मैं पोस्ट स्क्रीन के ऊपर मूव करवा दूंगा। So post, okay, and screen, post screen पर मैंने मूव करवा दिया। नेक्स्ट थिंग इज हमने इसके अंदर लोडिंग ऐड करनी है। लोडिंग वाला ऑलरेडी पैरामीटर यहाँ पर ऐड है। सो यहाँ पर अगेन सेट स्टेट वाला मेथड हम कॉल कर लेते हैं, सेट, uh, सेट स्टेट, ठीक है, सेट स्टेट एंड बूल को हम क्या कर देंगे, ट्रू सेट कर देंगे। ओके, एंड जब ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाए या आपके पास एक्सेप्शन आ जाए, ठीक है, यहाँ पर एक्सेप्शन आ जाए तो आप इसको फॉल्स सेट कर दें। ओके, एंड यहाँ पर आप इसको यूटिल्स में, आपकी जो यूटिल्स वाली क्लास है उसमें आप इसको टोस्ट मैसेज में यहाँ पर प्रिंट भी करवा सकते हैं। So toast message exception dot to string, ये आपके पास हो गया। अगेन ये बूल मैंने गलत कर दी है क्योंकि इस, इस पैरामीटर का जो नेम है वो है लोडिंग। लोडिंग आपके पास दिस वन, ये जो आपके पास है, ठीक है। सो ये अब आपके पास ये प्रोसेस कंप्लीट हो गया। एक चीज़ आप देखें तो यहाँ ये जो 6 डिजिट फ़ोन नंबर है, यहाँ पर कंट्रोलर का नेम जो है ये गलत है, तो क्योंकि हमने लास्ट स्क्रीन से कॉपी किया तो आप इसको रीफैक्टर कर लें यार, एंड आप इसको नेम दे दें। सो फॉर एग्जांपल, uh, वेरीफाई, uh, या for example, uh, verify, okay, so verify, verify, um, come on, verify, uh, uh, verify code controller कर देते हैं, चलें ठीक है, which is not a good name but for the time being हम इसको कुछ कह सकते हैं। सो अगेन ये नहीं हुआ, सो लेट्स सी रीनेम, इसको हम रीनेम कर देते हैं यहाँ से again verification code controller, controller refactor किया और देखें ये चेंज हो गया यहाँ पर भी और ये बॉटम पे भी चेंज हो गया। अब जो हमने लास्ट टाइम एसएमएस भेजा था उसमें इशू ये था कि अब तक तो वो एक्सपायर हो चुका होगा। सो, हम क्या करते हैं, अगेन वापस जाते हैं बैक स्क्रीन पे और यहाँ से दोबारा से कोड भेजते हैं। एंड नाउ यू विल सी कि हम मेरे पास अपनी फ़ोन नंबर पे ये कोड आएगा एंड देन मैं इसको यहाँ पर इंटर करूँगा फ्रंट एंड पे एंड देन यू विल सी कि हमारा जो ओके सो यू सी अभी लोडिंग हो रही है, लोडिंग ख़त्म हो गई और कोड मुझे यहाँ पर रिसीव हो चुका है। शायद आपने बैकग्राउंड में कुछ आवाज़ भी सुनी हो। सो कोड इज़, uh, five seven four one three two और इसको मैं वेरीफाई करता हूँ। जैसे ही मैं इसको वेरीफाई करूँगा, ये देखें मैं पोस्ट स्क्रीन पे चला गया हूँ। अब एक मज़े की चीज़ देखिएगा, हमारा यूज़र हो गया लॉगिन। इसको मैं अगेन यहाँ से दोबारा से जब, अ, प्रोजेक्ट को रन करता हूँ तो अभी मैं ऑलरेडी लॉगिन हूँ ना, ये वाला प्रोसेस मैं ऑलरेडी करवा चुका था, तो मैं आ गया हूँ लॉगिन स्क्रीन पे। अब आपका यूज़र हो गया रजिस्टर्ड और इसकी अगर आप देखना चाहते हैं कि वाकई में रजिस्टर हुआ है, सो अब आप यूज़र सेक्शन में आ जाएं और यूज़र सेक्शन में यहाँ पर देखें ये मेरा आ गया फ़ोन नंबर। ओके, सो इसको मैं अगेन ब्लर कर दूँगा एंड आपका ये जो फुल प्रोसेस है log in with phone number ये कंप्लीट हो चुका है। I know it is a long video but it is really good concept अगर आप इसको सीखना चाहते हैं, बिकॉज आजकल जितने भी मॉडर्न मोबाइल एप्लीकेशन बनाई जाती हैं उसमें मोस्टली साइन अप रिमूव कर दिया गया है और ऑब्वियसली उसको वन टाइम ऑथेंटिकेशन सिस्टम के साथ लिंक किया गया है, which is really cool because आपको फ़ोन नंबर हर किसी को याद रहता है, ईमेल्स भूल जाते हैं, पासवर्ड्स भूल जाते हैं। सो बेटर सोल्यूशन इज़ कि आपको फ़ोन नंबर भेजें एंड ऑटो डिटेक्ट कर लें कि भाई वाकई में ये कोड रिसीव हुआ है एंड उसका यूज़र एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आप मेरी फेसबुक कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। आप मुझे इंस्टाग्राम पे सपोर्ट कर सकते हैं, लिंक्डइन के ऊपर कनेक्ट हो सकते हैं, तमाम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। रिमेंबर फेसबुक कम्युनिटी ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ पर मैं लाइव आता हूँ। कल भी मैं लाइव आया था एंड आप लोगों के क्वेश्चंस को आंसर किया था, जो कि मुझे भी अंडर हेल्प करता है आप लोगों को, को किस किस्म का कंटेंट देखना है। Yeah, so thank you so much for watching this and I will see you in the next one.